हेलो किसान साथियों, नमस्कार। तो एक नया वीडियो लेकर के फिर से आ गया हूँ। और किसान साथियों, आपको दिख रहा होगा कि मेरे फ़सल में पूरा पत्ता जो है फ़सल का वो ख़त्म हो गया है, खा गया है कीड़े। तो इसमें किसान साथियों, इल्ली का प्रकोप है। गर्मियों के मौसम में इल्ली का प्रकोप हद से ज़्यादा बढ़ जाता है। तो किसान साथियों, इससे बचने के लिए आज इस वीडियो में आपको एक ऑर्गेनिक दवा का, दवा के बारे में बताऊँगा जो बहुत कारगर साबित हुआ है किसी भी फ़सल में। और आपके जो भी फ़सल हो, जैसे बैगन, टमाटर, मिर्च, प्याज, करेला, फली, जो भी हो फ़सल, अगर इल्ली के प्रकोप से आप परेशान हैं तो इस वीडियो में उसका उपचार आपको मिल जाएगा। तो इसलिए किसान साथियों, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और घंटा का निशान भी दबा देना, जाकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। गर्मियों के मौसम में इल्ली का प्रकोप ज़्यादा बढ़ जाता है किसान साथियों। तो इस फ़सल में आपको दिख रहा होगा कि जो भी कितना क्षति या इल्ली के प्रकोप से हुआ है। तो इस पर मैंने दवा का छिड़काव किया था, लेकिन फिर भी वो ख़त्म नहीं हुआ। तो इसलिए मैंने दूसरा दवा का प्रकोप छिड़काव किया हूँ। तो इसका रिज़ल्ट भी आपको दिखाऊँगा कि इल्ली मरता है कि नहीं। तो ये दिख रहा होगा आपको प्याज के डंठल पे भी यह इल्ली पत्ते को खा जाएगा और इसके पाइप के अंदर यह इल्ली घुस जाता है। आपका प्याज का फ़सल भी अच्छा से विकास नहीं करेगा। तो किसान साथियों तो चलिए हम इस दवा का बारे में जानते हैं। किसान साथियों, इस दवा का जो नाम है hunter, यह सभी प्रकार के इल्ली को जड़ से समाप्त कर देता है। और आप इसका छिड़काव किसी भी फ़सल में जिसमें इल्ली का प्रकोप हो, उसमें इसका स्प्रे आप कर सकते हैं। यह दवा ऑर्गेनिक इल्ली नाशक है। यह एक प्रकार का ऑर्गेनिक दवा है। अगर हम सब्ज़ी वर्गीय फ़सल में इसका स्प्रे करेंगे तो इससे कोई रासायनिक साइड इफ़ेक्ट नहीं मिलेगा आपको। तो किसान साथियों, इसका जो मात्रा है वह भी हम बताएँगे और इसका दाम भी। तो इसका रिटेल प्राइस साढ़े चार सौ के आसपास है, लेकिन आपको मार्केट में यह तीन सौ के आसपास मिल जाएगा। मुझे यह दवा दो सौ पचहत्तर रुपये में मैंने दुकान से ख़रीदा था। यह दवा आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। तो इस डब्बे में इसका ऐसा पैकिंग होता है। अब किसान साथियों, अब हम इसकी मात्रा के बारे में जानेंगे। तो किसान साथियों, ये hunter जो ऑर्गेनिक इल्ली नाशक दवा है, आप पंद्रह लीटर लीटर का जो गैलन आता है, उसमें बीस एमएल दवा का प्रयोग करेंगे।
पंद्रह लीटर गैलन के लिए बीस एमएल दवा डाल के आप अच्छी तरह पानी में घोल के और इसका स्प्रे करेंगे तो आपको सौ परसेंट रिज़ल्ट मिलेगा। तो किसान साथियों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा तो मैं अच्छी अच्छी वीडियो बना के यूट्यूब पे पोस्ट करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।